नमस्कार दोस्तों, आपका अपने health wealth चैनल पे स्वागत है। आज एक मैं एक महत्वपूर्ण पौधे को लेकर आया हूँ, जिसका नाम है सत्यानाशी। सत्यानाशी एक वार्षिक औषधीय पौधा है जो लगभग पूरे भारत में पाया जाता है। आपने अक्सर इसे सड़क के किनारे पर देखा होगा। इस जड़ी बूटी में anti microbial, anti diabetic, antioxidant गुण होते हैं। इसके अलावा इसके बीच में रेचक गुण होता है जो कब्ज़ को इलाज करने के लिए उपयोगी होता है। सत्यानाशी आपके लीवर के लिए भी लाभकारी होती है। इस सब के अलावा सत्यानाशी स्वास्थ्य के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। इसे दवा को कई बीमारियों का इलाज करने के लिए प्रयोग किया जाता है। इसकी पत्तियों का उपयोग मलेरिया बुखार, अल्सर और त्वचा की समस्याओं को ठीक करने में किया जाता है। इसकी जड़ मूत्र से जुड़ी समस्याएं और पुराने त्वचा रोगों को ठीक करने के लिए उपयोग की जाती है। इसके पौधों से तैयार रस पीलिया और त्वचा की समस्याओं के लिए लाभकारी होता है। यह जड़ी बूटी अस्थमा या ब्रोंकाइटिस से पीड़ित व्यक्तियों के लिए बहुत लाभकारी हो सकती है। पौधों की जड़ें निकालकर सबसे पहले अच्छे से धोएं। इसके बाद इसमें अच्छी तरह सुखाने के बाद इसकी जड़ से पाउडर तैयार करें। दिन में दो बार गर्म दूध या पानी के साथ आधे से एक ग्राम पाउडर का सेवन करें। इसमें स्वादानुसार शक्कर मिला सकते हैं। यह कफ को निकालने में मदद करता है। आप सत्यानाशी के पौधों का इस्तेमाल पीलिया दूर करने के लिए कर सकते हैं। इसके लिए सत्यानाशी तेल और गिलोय का रस लगेगा। आठ से दस बूंदें सत्यानाशी तेल और गिलोय का रस लेवें। अब इन दोनों सामग्रियों को अच्छी तरह से मिला लेवें। यह उपाय पीलिया में बहुत लाभकारी मानी जाती है। मूत्र पथ में जलन होने पर सत्यानाशी का सेवन कर सकते हैं। इसके लिए आपको 200 मिलीलीटर पानी में 20 ग्राम पौधे को डालें। अब इसे गर्म करें और काढ़ा तैयार कर लेवें। दिन में तीन बार इसका सेवन करें, बहुत फ़ायदा मिलेगा। सत्यानाशी के फ़ायदों के साथ कुछ इसके नुकसान भी हैं। आइए जानते हैं इसके नुकसान के बारे में। यह गर्भावस्था और स्तनपान के दौरान लाभकारी नहीं माना गया है। इसके अलावा यह बच्चों के लिए भी उपयुक्त नहीं है। यदि इसका अधिक मात्रा में उपयोग किया जाए तो निर्जलीकरण हो सकता है। कोलाइटिस मतलब आंतों के सूजन, दस्त, बाउल सिंड्रोम जैसी समस्याओं में इसका सेवन करना लाभकारी नहीं होता। इसके बीजों से तैयार तेल बहुत जहरीला होता है, इसलिए इसका सेवन नहीं करना चाहिए। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आपको ये मेरी जानकारी अच्छी लगी हो। अगर अच्छी लगी हो तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को subscribe करना ना भूलें। जय हिंद।